तो आरा लोकसभा शेत्र में एक जून को मत्तदान होने हैं इसे लेकर सभी पार्टियों के नेता दीरे दीरे अपने शेत्र में पहुच रहे हैं और जन्नता को लुभानी में लगे हुए हैं तो वहीं इसी कड़ी में आरा में लोजपा राम दलास पासवान के राश्ट्रय अध्यक्षर चिराग पासवान पहुचे जाहनों ने कई पार्टियों पर हमला बोला और इंडिय के प्रत्याशी आरके सिंग के परक्षमें मतदान करने की अपिल की तो वहीं प्याम मोदी की तारीफ करते हुए कहा कि प्रदान मंत्री मोदी जी के आने से देश के अर्थविवस्था में सुधार आया है और धीरे धीरे देश तरक्की की ओर जा रहा है अज़ान से जो रुचान सामने आ रहा है उसमें एक तर्थ आए है कि चार तारीक एग्रियम मशीन खुलने के बार हमारे माज़ोगा प्रदान मंत्री आदनिया नरेंडर मोदी जी तीसरे बार धेश के प्रदान मंत्री बनने जा रहा है इसमें कहीं कोई प्रदान मंत्री तीसरे बार धेश के प्रदान मंत्री बने तो ऐसे में हम ये वोगी जिम्मेदारी आराए उस्चारा के तमान अद्धातां की जिम्मेदारी बढ़ जाती है कि हम एक ऐसे पदी निभी को यहां से चुन कर बेजें जो भालत की संसर ने जाने के बाद पधान मुंत्री ही के अगल में बैठ कर आप लोगों की समस्या का समाधान कर सके आप लोगों के दिकाश की कारे को धरातर परितार सके ऐसे में हम सब के लिए ये गाल की बात है कि पिछले एक जशक से पिछले दस साले से नासे औरा गोड़ सबा का भारत की संसर ने मजबूत है निभी आप लगते हुए आदम यार के सिंग सहाब कर रहे हैं बल्कि प्रधान मुंत्री जी की क्या दिनीद में भी बतार के इंद् झाल